समान नागरिक सनेता मामले में राज्यों के हाथ कई ऐसे मुद्दो पर बटे हुए हैं लेकिन क्या वास्तों में केंद्री सरकार इसको लेकर आगे बढ़ेगी क्यूंकि एक एक करके बीजेपी शासे तमाम राज्यों की ओर से अपनी आवाज यूनिफॉर्म सिरल कोर्ट पर बुलंद की गई है इसी बारे में चर्चा करने के लिए खास में मान जुट चुके हैं उनका तारूफ आप से करवा देती हूं गौरभाटिया राश्योट प्रवक्ता भारती जन्रता पार्टी के हमारे साथ इस वक्त मौझूद हैं गुर्दीब सपल प्रवक्ता कॉंग् अधिकार सरकार चीन लेना चाहती है इस वज़े से समान नागरिक सन्हिता का राग भारती जन्रता पार्टी की ओर से छेड़ा जा रहा है चित्रा जी देखे सबसे पहले तो जो समविधान ये बात करते हैं कि अनुछेद 25 इन्हें धर्म की स्वतंतरता देता है उसी समविधान में आर्टीकल 44 अनुछेद 44 बात करता है समान नागरिक संग्ता की उनिफॉर्म सिविल कोड की तो या तो आप समविधान को मानते हैं चित्रा जी या नहीं मानते हैं ये तो नहीं हो सकता है एक अनुछेद अच्छा है दूसरा खराब है दूसरी बात मैं सुनता था अभी जब हिजाब का मामला आया कि कॉलेज स्कूल में नहीं पहनना चाहिए तो इन लोगों ने का बिया रम्बेटकर सहाब ने हमें ये अधिकार दिया था अब बिया रम्बेटकर सहाब जी नहीं अनुचे 44 में बहस में कहा था कि ये देश के हि स्कूल कॉलेज में जो यूनिफॉर्म है उससे भी नफरत है और देश में समधान के तहट यूनिफॉर्म सिविल कोड से भी नफरत है किया इन्हें यूनिफॉर्मिटी से नफरत है छ अगर हम यहीं बदहने कि कि सम्विधान एक चट्टान की तरह है और उससे अगर धक्या नूसी सोट टकराएगी और समांता का अधिकार दूर करेगी नागरिकों का तो यह गलत है और चट्टान से टकराएगी तो चूर चूर हो जाएगी अब जवाब देंगे यूनिफॉर्विटी तब अच्छी है क लेकिन यूनिफॉर्विटी सबको सम्मान देडे तो खड़ाब है उनिफॉर्म सिविल कोड क्या समधान विरोधी है शोईफ जमई चित्रा जी उनिफॉर्म सिविल और समान अधिकार और नागरिकों के समान की बात करता है लेकिन ये देश प्लूरिजम और डाइवर्सिटी से बना है क्या आर्टिकल 382 में जो डिरेक्टिव प्रिंस्पल है वो इंकम की इक्वालिटी की बात नहीं करता है क्या 39ABC जो है ये नहीं कहता है कि एक ही लोगों पर इतना दौलत क्यों जमा हो गया 2% लोगों के 98% जमा है और बाकि यहां से 2% दौलत में ही यहां से बाकि 98% मुलक में है क्या आर्टिकल 44 UCC के आप बात करते हैं क्या दया बागा और मिताश्री एक्ट के बारे में बात करेंगे यह सिर्फ मुसल्मानों का मामला नहीं अभी आपको जब बुलाया जा रहा था तो आपको एक कि इस टॉपिक पर आपको बातशीत करना है क्या हमारी गेस्ट कॉडिनेशन ने आपको ब्रीफ किया था इस बारे में मैं इसी पर बात कर रहा हूं यूसी सी के तहट क्या मैंने आपसे पूछा क्या वो संविधान विरोधी है शोईब जमाई जी नहीं मैं यह कह रहा हूं कि यही संविधान इस बात की गैरेंटी देता है कि जो मुसल्मानों का सिर्फ मामला नहीं है मैं कह रहा हूं आप क्यों इसको हाइच बनाते के मुसल्मान वहीं नौर्थ इस्ट में नागा लैंड मीजोरम में क्या पॉलिएंडरी की इजाज़त पर तो शामिल कर पाएंगे को लेंडरी की इसाज़त और तुब्रूस फामली सक्सेशन आट जो गोवा में है क्या आप उसको यहां से यूनिफॉरम से लापाएंगे क्या उसकी यूनिफॉरमिटी होगी पूरे देश में हिल्दू अंडिवाड़ेट प्रॉपर्टी आट से यहां से राप्नाहे करा हूँ इनका पता ही आपता है क्या की अपिड you servis और रिवाड़ेशन है और प्रॉपर्टी के जो डिस्ट्यविशन है उसका अपना सब्सक्राइब पुर्टगाल सब्सक्राइब तोड़ा का जिसका जिक्र कर रहे हैं थोड़ा सा तो मतलब दर्शकों को ऐसे ध्रम में डालने की कोशिच नहीं किजे श्वेब जमी मेरा सीधा सवाल है आप सब्सक्राइब आप मेरी बात सुनिये ना दरहसल दिक्कत आप लोगों की है यह हो गई है ना जो सच है वही देश के सामने मैं आपसे पूछ रही हूँ क्या अगर यूनिफॉर्म सिवल कोर्ड आता है क्या वो हिंदू पर लागू नहीं होगा क्या वो तमाम जो आदिवासी कि हमने और मैंने उलमा से मालुम किया था कि मुस्लिम परसनल लावर्ट ने खुद कहा था कि इस मामले को ज्यादा तूल न दिया जाए कि देश में जो हिसाई हैं जो सिक में जो क्रिश्चन्स हैं वो सारे उनके अपने आपने जो परसनल लौग है वो भी हमपर होंगे उन तो सबको बुला करके एक डिस्कॉशन के जिए ना सरे मुसल्मान ही क्यों इसमें टार्गेट तो बुला कर बातचीत करके समाधान के दिशा में आगे बढ़िए लेकिन आप लोग भी तो थोपना चाहते ना यह दिखाना चाहते हैं एक वर्ग पर कि देखे हम जो चाह ले करेंगे वही होगा